नमस्कार, आज अपन बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक ड्रग्स के बारे में। आपने इसका नाम सुना है? मेरे हिसाब से आपने अभी तक इसका नाम नहीं सुना होगा। आपने अफीम ड्रग्स के ना, बारे में नाम सुना होगा, आपने हेरोइन ड्रग्स के बारे में नाम सुना होगा, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक ड्रग्स के बारे में नाम नहीं सुना होगा। अभी लेटेस्ट चीन में, चीन की एक न्यूज़ एजेंसी है, उसमें एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था। उस न्यूज़ एजेंसी ने डिजिटल गेम्स की तुलना इलेक्ट्रॉनिक ड्रग्स से की थी और ये बात काफ़ी हद तक सही भी है। आज के दौर में ये डिजिटल गेम्स बच्चों के लिए इलेक्ट्रॉनिक ड्रग्स की आदत बन रहे हैं। इलेक्ट्रॉनिक गेम्स का नशा बच्चों में ऐसा हावी हो रहा है कि वो हर चीज़ भूल रहे हैं और बस गेम्स की तरफ दिमाग लगाते हैं। सुबह उठते, बैठते, जागते, सोते, बस उनको इलेक्ट्रॉनिक गेम्स, बस मोबाइल में गेम्स ही खेलना। ये इलेक्ट्रॉनिक्स ड्रग्स का नशा है एक तरीके से बच्चों में। इसको आपको उन बच्चों में से दूर करना होगा आपको, वरना एक दिन आपके बच्चे आपके हाथ से निकल सकते हैं। और ये अभी लेटेस्ट पिछले दो साल से सबसे ज़्यादा चलन में आया है। दो हज़ार इक्कीस में कोविड आया, दो हज़ार बीस में कोविड आया। जब से ये ऑनलाइन क्लासेस चली है स्कूल की, तब से और ज़्यादा लत बच्चों की पड़ गई है डिजिटल गेम्स खेलने की मोबाइल के ऊपर। अधिकतर के पेरेंट्स घर पे रहते नहीं हैं, बच्चों को मोबाइल दे देते हैं। अब वो कितनी बच्चे कितनी देर तक तो वो ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर रहा है और कितनी देर डिजिटल गेम्स खेल रहा है। बहुत से जने माँ बाप ऐसे होते हैं जिनके सामने ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करते हैं बच्चे, लेकिन आधे घंटे की ऑनलाइन क्लास होती है या एक घंटे की होती है। जब ऑनलाइन क्लास होने के बाद में क्या होता है, जब पापा मम्मी कहते हैं कि बे, बेटा फ़ोन दे दे, तो बेटा क्या कहता है, पापा दो मिनट दो मिनट एक गेम, एक छोटा सा गेम कंप्लीट करके दे रहा हूँ। जब मम्मा कहती है बेटा फोन दे दे, मम्मा दस मिनट, मम्मा पांच मिनट, एक छोटा सा गेम कंप्लीट करने देता हूँ। वो दो मिनट कब दो घंटे हो जाते हैं पता ही नहीं चलता है। बच्चों को तो पता ही नहीं चलता, साथ साथ माँ बाप को भी पता नहीं चलता, क्योंकि माँ बाप काम में बिजी हो जाते हैं और बच्चे गेम से बिजी हो जाते हैं। ये लत इतनी बड़ी भारी हो रही है कि बच्चों के के जीवन पर बहुत ही बड़ा दुष्प्रभाव डाल रही है। इसको रोकना बहुत जरूरी है।
और इन ऑनलाइन क्लासेस में बच्चे पढ़ाई तो कम कर रहे हैं और डिजिटल गेम्स की आदत बहुत ज़्यादा पड़ रही है। आपको अपने बच्चों को कंट्रोल करना होगा। बच्चे तो बच्चे क्या, अभी दो दिन पहले मैं मार्केट में कुछ सामान खरीदने गया। एक व्यापारी अपनी शॉप पे बैठा था और मैं गया वहां पे, मैंने उससे कुछ सामान मांगा। वो खुद मोबाइल में बैठा और डिजिटल गेम्स खेल रहा था। अब देखिए आप, वो उस गेम्स में इतना बिजी था, मैंने उसके टेबल पे पैसे रख दिए, सामान उसके टेबल से ही पड़ा था, मैंने टेबल से सामान ही उठा लिया, उसको पता ही नहीं। मैंने उसको जगचोरा कि मुझे ये सामान लेना है, फिर वो एकदम कहा हाँ आपको ये सामान लेना है। देखिए बड़े छोटे बच्चे तो बच्चे और बड़ों भी इस गेम्स की लत में लग गए हैं। और इन बच्चों का जो दुष्प्रभाव क्या हो रहा है आपको पता है? पेरेंट्स उनको कुछ खरीदने के लिए पैसे देते हैं तो वो गेम्स में उड़ा देते हैं। और उस गेम्स में अलग अलग स्टेप्स होते हैं कि बच्चे उस मोबाइल से अंदर जाके और नेट बैंकिंग चालू कर देते हैं और पेरेंट्स के अकाउंट से पैसे ट्रांसफर कर देते हैं। आपने बहुत सी ऐसी न्यूज आपने सुनी होगी। यहां तक कि अपने घर से भी भाग जाते हैं बच्चे अगर उनको गेम नहीं खेलने दिया जाए। बहुत से बच्चे तो आत्महत्या, सुसाइड तक कर लेते हैं। इसीलिए मेरी नज़र में कम से कम बारह साल से छोटे बच्चे को तो आप मोबाइल ना दीजिए। अगर उनको आप अभी से मोबाइल की लत लगाओगे तो उनको ऐसा नशा हो जाएगा कि एक टाइम अगर आप उसको छुड़ाओगे तो भी नहीं छुड़ेंगे। आपको अपने बच्चों को साइकोलॉजिस्ट के पास में ले जाना पड़ेगा, ऐसी लत लग जाएगी। अभी समय है, अपने बच्चे को इस डिजिटल गेम्स, इस इलेक्ट्रॉनिक ड्रग्स के नशे से रोकिए, वरना इस डिजिटल गेम्स और इस इलेक्ट्रॉनिक ड्रग्स के नशे में इतना दलदल में फंस जाएगा आपका बच्चा कि आप उसे निकालोगे तो नहीं निकल पाएगा और वो दिन रात उस डिजिटल गेम्स में ही खोया रहेगा। इसलिए अभी भी समय है, बच्चे को कोई दूसरी एक्टिविटी कराइए, उसको खेल खिलाइए, उसके साथ इंडोर गेम खेलिए, उसके साथ आउटडोर गेम खेलिए, लेकिन इस डिजिटल गेम, इस इलेक्ट्रॉनिक ड्रग्स की आदत से दूर करिए, वरना एक टाइम ऐसा भी आएगा कि आपका बच्चा आपसे दूर जा सकता है। इसी के साथ आज यहीं मेरा वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहें। और ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो मैं आपके लिए आगे भी लाता रहूँगा।